नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आने लेक्चर सीरीज में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। Discrete structure and theory of logic subject में हम बात कर रहे थे Functions की। प्रीवियस लेक्चर में हमने देखेंगे तो definition of functions with terminology को करेक्ट समझाया हुआ था। इसके बाद हमने प्रीवियस लेक्चर में types of functions का डिस्कशन स्टार्ट कर दिया था। अगर हम types of functions की बात करें तो यहाँ पे Functions के चार मेजर टाइप थे, जिसमें one to one, many many to one, into and onto function थे। ठीक है, वन टू वन को हम इंजेक्टिव भी कहते हैं और ऑन टू को सर्जेक्टिव भी कहते हैं। तो इसका डिटेल लेक्चर हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था। वहाँ पे हमने जब प्रीवियस लेक्चर में देखा था तो हमने वन टू वन को, मेनी टू वन को, इन टू और ऑन टू, इन चारों Functions को डिटेल में विथ एग्जांपल कवर कर रखा है। वो आप प्रीवियस लेक्चर में जाएंगे तो वहाँ से आपको मिल जाएगा, जस्ट इसके प्रीवियस लेक्चर में। आज हम बात करेंगे जो फर्दर क्लासिफाइड कैटेगरी है, जो वन टू वन से क्लासिफाइड है, one to one into, one to one onto और many to one into, many to one onto, ये चार कैटेगरी हम आज देखेंगे। तो आज का लेक्चर कंप्लीट होते ही Functions के सारे टाइप से कवर हो जाएंगे। डिटेल लेक्चर में जाने से पहले हम आपसे बता दें कि जो भी हमारा यहाँ पे लेक्चर चल रहा है इसका Hand Written Notes आपको अगर चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और आप लोग से रिक्वेस्ट है, अगर हमारे वीडियो की फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने फ्रेंड सर्किल में इसको ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि इससे बहुत सारे स्टूडेंट को बेनिफिट हो सकता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहला टाइप्स लेते हैं हम one to one into function. जैसा नाम ही है यहाँ पे कि one to one into function मतलब कि वन टू वन फंक्शन और into function, इन दोनों का, इसका वन टू वन का और इन टू का, इनको इन टू का, इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो फंक्शन है वही क्या है, one to one into functions. तो डिफिनीशन भी वैसा ही होगा, मतलब a function f from A to B is said to be one to one into if function f is both one to one and into function. मतलब कोई ऐसा फंक्शन का रिलेशन फंक्शन बन रहा है जहां पे वो वन टू वन की भी प्रॉपर्टी फॉलो कर रही है और इनटू की भी प्रॉपर्टी फॉलो कर रही है, तो उसको हम कह सकते हैं वन टू वन इनटू। देखते हैं एग्जाम्पल, फिर समझ में आ जाएगा आपको। यहाँ पे देखिए सेट ए है, यहाँ पे सेट बी है, इसी तरह सेट ए सेट बी, हमने ए और बी ले लिया यहाँ पे। इस पहले एग्जाम्पल देखें तो यहाँ पे जितने चार एलिमेंट हैं, one two three four, set B में ए बी सी डी है। देखिए वन का Functions बी से है, टू का बी से, थ्री का फोर और थ्री का सी और फोर का डी है। तो यहाँ पे देखेंगे कि जितने भी एलिमेंट यहाँ पे हैं सबका इंडिविजुअली ध्यान दिए, वन टू वन क्या कहता था, वन टू वन अगर हम देखें तो वन टू वन कहने का मतलब क्या है कि ए के सारे एलिमेंट बी के बी के डिस्टिंक्ट एलिमेंट से क्या होंगे, एसोसिएट होंगे, मतलब हर एक का एग्जैक्टली एक ही आउटपुट होगा। जैसे वन का वन होगा, टू का बी है, थ्री का सी है, फोर का डी, और ये डिस्टिंक्ट होंगे, मतलब सबके अलग अलग होंगे। ऐसा नहीं होगा कि किसी दो का एक ही आउटपुट हो रहा है, ठीक है, तो ऐसा नहीं होगा। इसको ध्यान दीजिए, हम इनपुट भी कहते हैं और इसको आउटपुट भी कहते हैं, ठीक है। तो वन पे इनपुट क्या है, वन वन इनपुट पे आउटपुट क्या आया, ए, टू पे बी, थ्री इनपुट पे सी, फोर इनपुट पे डी आया। तो अगर यहाँ देखें तो यहाँ सारे डिस्टिंक्ट एलिमेंट, यहाँ पे सारे डिस्टिंक्ट एलिमेंट से क्या है, रिलेट कर रहे हैं, इसलिए वन टू वन तो है। अगर हम वन टू वन की बात करें, वन टू वन, तो वन टू वन है। चेक करें क्या ये इनटू भी है, into functions, जो हम into functions की बात कर रहे थे, into functions की प्रॉपर्टी क्या कहता था कि बी में into function प्रॉपर्टी ध्यान दीजिएगा कि बी में जो बी वाला सेट है यहाँ पे, इसमें कोई एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए जो किसी का भी इमेज नहीं बन, किसी का भी इमेज नहीं होगा, मतलब किसी का भी आउटपुट नहीं होगा, वो यहाँ पे फ्री बचेगा, किसी से भी एसोसिएटेड नहीं होगा। तो यहाँ पे देखेंगे कोई ऐसा एलिमेंट, ए किसका इमेज वन का, बी किसका इमेज टू का, सी किसका इमेज थ्री का, डी किसका इमेज फोर का, और कोई एलिमेंट नहीं बचा जो किसी का भी इमेज नहीं हो। तो इस केस में ये इन टू तो नहीं है, ये वन टू वन है लेकिन इन टू नहीं है, इसलिए हम इसको हम one to one into functions नहीं कह सकते। इसमें देखिए, इसको चेक कीजिए पहले, वन टू वन है क्या, one to one, one to one कब होगा, ध्यान दीजिए जब इसके सारे डिस्टिंक्ट एलिमेंट यहाँ पे, यहाँ के डिस्टिंक्ट एलिमेंट से एसोसिएट होंगे। देखिए वन का आउटपुट क्या है ए, टू का बी, थ्री का भी बी। ध्यान दीजिए यहाँ पे टू थ्री दोनों का आउटपुट भी मतलब बी से एसोसिएट हो रहा है, तो यहाँ पे डिस्टिंक्ट एलिमेंट नहीं हुआ। अगर टू का बी से थ्री का सी से होता तब तो डिस्टिंक्ट होता, लेकिन बी पे देखेंगे बी पे टू से भी है थ्री से भी है, तो इसलिए ये वन टू वन नहीं है। अगर प्रीवियस लेक्चर में जाएंगे जब हम यहाँ पे चारों डिस्कस किया था तो वहाँ डिटेल आपको समझ में आ जाएगा और भी, ठीक है। अब देखिए वन टू वन तो नहीं है, चेक कीजिए क्या इन टू है। इन टू में क्या था, इन टू के चेक करते टाइम केवल हम बी सेट में देखेंगे, बी सेट में कोई एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए जो किसी का भी इमेज ना हो या किसी का भी आउटपुट ना हो, जो सेट ए में बिलोंग कर रहा है उसका न, न, न इमेज हो ना तो उसका आउटपुट हो। तो देखिए ए किसका इमेज है, वन का, बी किसका इमेज टू का, बी अगेन किसका इमेज थ्री का, सी सी किसी का इमेज है, किसी से रिलेट या एसोसिएट कर रहा नहीं, डी किससे है फोर से, तो एक एलिमेंट हमको मिल गया ना, तो इसलिए हम कह सकते हैं क्या है इन टू, ये into functions तो है। देखिए अब इन दोनों एग्जाम्पल देखिए तो एक इसको हम वन टू वन इंटू नहीं कर सकते क्योंकि इंटू नहीं है। यहाँ पे हम हम वन टू वन इंटू नहीं कर सकते क्योंकि ये वाला वन टू वन की प्रॉपर्टी फॉलो नहीं करता। इसको देखिए, अगर यहाँ पे देखें तो देखिए यहाँ पे तीन एलिमेंट हैं, तीनों का डिस्टिंक्ट एलिमेंट है, डिस्टिंक्ट आउटपुट है। वन का ए, टू का बी, थ्री का डी, ठीक है। ए किसका इमेज है, वन का, बी इमेज है टू, बी टू का, डी इमेज है थ्री का। तो वन टू वन प्रॉपर्टी तो है, one to one, one to one property तो है। अब देखिए क्या इनटू प्रॉपर्टी भी आ रही है। इनटू प्रॉपर्टी क्या कहता है कि बी में जब हम चेक करेंगे तो बी में कोई एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए जो किसी का भी इमेज ना हो। तो यहाँ पे सी मिल रहा है, सी किसी का भी इमेज है, किसी से भी एसोसिएट हो रहा नहीं, मतलब ये इनटू भी है। तो ये वाला एग्जाम्पल जो है इस कैटेगरी में आ सकता है one to one into functions की कैटेगरी में। क्लियर है? नेक्स्ट हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, one to one onto. ध्यान दीजिए, one to one onto को हम एक और नाम से जानते हैं, bijective फंक्शन से। इसका डेफिनेशन क्या कहता है, देखिए bijective फंक्शन से देखेंगे तो यहाँ पर कहने का मतलब क्या, नाम से देखिए one to one onto है, मतलब एक वन टू वन की प्रॉपर्टी फॉलो करे और इस ऑन टू की प्रॉपर्टी फॉलो करे, देन उस उस हम फंक्शंस को कह सकते हैं हम one to one onto functions है। डेफिनेशन क्या कहता है, ये functions which is both one to one and onto is called one to one onto functions. ध्यान दीजिए वन टू वन को हम इंजेक्टिव भी कहते हैं, ऑन टू को सर्जेक्टिव कहते हैं, और one to one onto को क्या कहते हैं, bijective कहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, इसमें दोनों चीज हम देखेंगे। पहले हम इसको देखिए one one to one, one to one है क्या है, वन टू वन देखेंगे फिर ऑन टू देखेंगे। देखिए वन टू वन, वन इसका आउटपुट ए है, टू का आउटपुट बी है, थ्री का आउटपुट सी है, ठीक है। तो ये वन टू वन तो है, वन टू वन तो है, क्योंकि डिस्टिंक्ट एलिमेंट ना यहाँ पे जो इसके सारे जो एलिमेंट हैं इसका डिस्टिंक्ट आउटपुट होना चाहिए, तो डिस्टिंक्ट आउटपुट है तो वन टू वन तो है। ऑन टू चेक कीजिए, ऑन टू क्या कहता है कि जब हम इस ए और बी की बात करेंगे, बी में, बी में ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं होना चाहिए जो किसी का भी इमेज नहीं है। तो यहाँ पे देखिए डी ऐसा इमेज है जो, जो किसी का इमेज नहीं है, तो ए यहाँ पे नहीं होना चाहिए। मतलब बी में जितने भी एलिमेंट हैं वो सभी किसी न किसी एलिमेंट का इमेज होना चाहिए। तो यहाँ पे डी किसी का भी इमेज नहीं है, मतलब ये ऑन टू नहीं है। ठीक है, ध्यान दीजिए इनटू और इनटू और ऑन टू में यही डिफरेंस है। इनटू क्या करता है, यहाँ पे एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए जो किसी का इमेज नहीं है, लेकिन यहाँ पे अलाउ नहीं करता जब हम ऑन टू टाइम बात करेंगे तो। ठीक है, अब इसमें देखिए वन टू वन पर चेक कीजिए, अगर इस ए लेते हैं इसको बे बी, तो वन टू वन पर चेक कीजिए, वन टू वन, वन का वन, ठीक है, टू का वन। अब देखिए यहाँ पे वन टू वन ही नहीं है, क्योंकि वन का भी आउटपुट ए है, टू का भी आउटपुट ए है, मतलब ए जो है का ए वन का इमेज है और ए फिर बी टू का भी इमेज है, मतलब वन टू वन तो नहीं है। डिस्टिंक्ट यहाँ पे आउटपुट होना चाहिए या डिस्टिंक्ट इमेज होना चाहिए, ठीक है। अब चेक कीजिए ऑन टू, ऑन टू मतलब कि यहाँ पे कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं बचा होना चाहिए जो किसी का इमेज नहीं होता। इसका ए किसका इमेज है, वन का, और टू का भी, बी किसका इमेज थ्री का, सी किसका इमेज है फोर का, मतलब ऑन टू तो है ये, ऑन टू है लेकिन वन टू वन नहीं है, तो इसलिए इसको हम one to one onto function नहीं कर सकते। इसको देखिए, इसमें देखिए तो वन का वन ए, टू से बी, थ्री का सी से फंक्शन बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हर एलिमेंट के लिए डिस्टिंक्ट आउटपुट है, मतलब ये वन टू वन तो है, वन टू वन तो है। अब देखिए ऑन टू, ऑन टू क्या कहता है, इसमें कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं होना चाहिए जो किसी का इमेज ना हो, तो इसमें हर एलिमेंट क्या है, सबका वन का इमेज ए है, टू का इमेज बी है, सी किसका इमेज थ्री का, तो ये, ये आप ऑन टू भी ए है, ठीक है, मतलब यहाँ पर कोई फ्री एलिमेंट नहीं होना चाहिए, तो ये ऑन टू भी है। तो ये एग्जाम्पल जो है ये वाला, इस एग्जाम्पल हम कह सकते हैं one to one onto functions, ठीक है। सिमिलर है ऐसे ही अगर हम many to one, many to one into की बात करें, many to one one to की बात करें, तो ऐसे भी उसको हम डिस्क्राइब कर सकते हैं। नेक्स्ट हम इसको देखते हैं अब मेनी टू वन, तो देखते हैं many to one into functions. Similar है जैसे हमने पहले देखा, जल्दी समझ लेंगे। Many to one into function मतलब कि जो functions होगा वो मेनी टू वन की प्रॉपर्टी फॉलो करेगा और इनटू की प्रॉपर्टी फॉलो करेगा। ऐसे जो दूसरा हम देखेंगे many, many to one onto, तो मेनी टू वन की प्रॉपर्टी फॉलो करेगा और इस ऑन टू की प्रॉपर्टी फॉलो करेगा, तो उसको हम कह सकते हैं many to one onto function. तो दोनों को वन बाय वन देखते हैं। तो कहने मतलब ये function f is f from A to B is said to be many to one into if function f is both many to one and into functions. तो यहाँ पे functions के एग्जाम्पल दिए हैं कुछ, चेक कर लेते हैं कौन सा ऐसा फंक्शन है दोनों कैटेगरी में बिलोंग करता है, मेनी टू वन भी हो और इनटू भी हो, उसको हम कह सकते हैं many to one into function. तो इसको चेक कर लेते हैं। सबसे पहले इसको हम चेक करते हैं पहले को, क्या ये मेनी टू वन है? मेनी टू वन देखिए, मेनी टू वन मतलब कि मेनी टू वन आ रहा है, देखिए नाम से हो रहा है मेनी टू वन, मतलब ए, ए जो सेट ए है इसमें से मेनी एलिमेंट और बी में से वन एलिमेंट पे एसोसिएट होंगे, मतलब किसी न किसी दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट का एक ही आउटपुट होगा, ठीक है। तो जैसे अब देखिए यहाँ पे वन किससे एसोसिएट हुआ, ए से, टू किससे हुआ, बी से, थ्री किससे हुआ, सी से, और फोर भी सी से हुआ, मतलब यहाँ के दो एलिमेंट का आउटपुट सी आ रहा है, मतलब इन दोनों का इमेज क्या है, सी है। तो दो एलिमेंट यहाँ पे हो रहे हैं, इसलिए इसको हम कह सकते हैं मेनी टू वन, क्योंकि मेनी से वन गया मेनी टू वन, तो मेनी टू वन तो है ये।
ठीक है। लेकिन क्या इनटू भी फंक्शन है, इनटू की प्रॉपर्टी फॉलो कर रहा है। इनटू की प्रॉपर्टी क्या कहता है कि इसमें बी में कोई एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए जो किसी भी एलिमेंट का इमेज ना हो। तो यहाँ पे कोई ऐसा एलिमेंट नहीं बचा हुआ है जो कि, कि वो किसी का इमेज नहीं है। यहाँ पे जितने हैं वो सबका इमेज, जैसे ए किसका इमेज है ए वन का, बी किसका इमेज है टू का, सी किसका इमेज है थ्री और फोर का, ठीक है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ये इनटू नहीं है। जब इन, इसमें से दोनों में से एक नहीं, इनटू नहीं, मतलब ये मेनी टू वन इनटू तो नहीं होगा ये। इसको चेक कीजिए, देखिए पहले चेक करेंगे many to one. Many to one मतलब किसी दो एलिमेंट को दो या दो से ज़्यादा ए के जो एलिमेंट होंगे वो किसी एक से ही एसोसिएट होंगे, मीन्स उसका आउटपुट एक ही होगा। तो वन देखिए वन का ए है, टू का बी है, थ्री का सी है, तो ये तो मेनी टू वन ही नहीं है, तो मेनी टू वन नहीं है, ये मेनी टू वन नहीं है। लेकिन क्या चेक कीजिए, इनटू है ये। इनटू में क्या कहता है, कोई भी बी में कोई एक एलिमेंट ऐसा होना चाहिए जो किसी का इमेज नहीं हो। तो यहाँ पे डी एक ऐसा एलिमेंट है जो, जो किसी का इमेज नहीं है, किसी से एसोसिएट नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, ये इनटू है, इनटू है लेकिन मेनी टू वन नहीं है, इसलिए मेनी टू वन इनटू में नहीं आएगा ये। क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए इस वाले एग्जाम्पल को, यहाँ देखिए वन, पहले चेक करेंगे मेनी टू वन, क्या मेनी टू वन है? मेनी टू वन मतलब कोई भी वन का ए है, ठीक है, टू का बी है, थ्री का, तो इन दोनों का आउटपुट बी आ रहा है, मतलब मेनी टू वन प्रॉपर्टी आ रही है इसमें, तो मेनी टू वन तो है ये, और फोर का डी है, तो मेनी टू वन तो है, मेनी टू वन तो है। चेक कीजिए क्या इन, into function भी है। into function मतलब कि बी में कोई एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए जो किसी का इमेज ना हो। तो यहाँ देखेंगे सी, सी किसी का इमेज है नहीं है, क्योंकि ए वन का इमेज है, बी टू और थ्री का इमेज है, डी फोर का इमेज है, सी किसी का इमेज नहीं है, मतलब ये हमारा into function भी है, इनटू भी है, मेनी टू वन भी है। तो ये हो सकता है मेन, ये, ये आपका many to one and into functions हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए many to one onto function क्या होगा, सिमिलर है। A functions which is both many to one and onto is called many to one onto functions. तो many to one onto मतलब एग्जांपल्स देख लीजिए तुरंत समझ में आ जाएगा। जैसे एग्जांपल दिया हुआ है यहाँ पे, तो पहले चेक करेंगे हम मेनी टू वन, पहले वाले में देखिए इसमें many to one, many to one मतलब कि इसमें से कोई दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट किसी एक पे एसोसिएट होंगे। देखिए वन टू किस पे आ रहा है एसोसिएट, आउटपुट क्या आ रहा है के, थ्री फोर का आउटपुट आ रहा है एल यहाँ पे, मतलब यहाँ पे इसके साथ भी मेनी टू वन बन रहा है, यहाँ भी मेनी टू वन बन रहा है, तो मेनी टू वन तो है ये। चेक कीजिए क्या ऑन टू है, ऑन टू, ऑन टू का क्या कहता था, ऑन टू की डिफिनेशन था कि बी में जितने एलिमेंट हैं सब किसी न किसी के इमेज होंगे। तो के किसका इमेज है वन टू का, एल किसका इमेज है थ्री फोर का। यहाँ पे कोई ऐसा एलिमेंट नहीं है जो किसी का इमेज नहीं हो, इसलिए हम क्या कहेंगे ये ऑन टू भी है। तो इसको हम इस वाले एग्जाम्पल कर सकते हैं many to one onto functions. ठीक है, इसमें देखिए मेनी टू वन है क्या इसमें, आप खुद बताइए।
मेनी टू वन कहीं पे ऐसा बन रहा प्रॉपर्टी जो यहाँ पे दो एलिमेंट का एक ही आउटपुट से एसोसिएट हो, नहीं, मेनी टू वन ही नहीं है ये तो। और ऑन टू, ऑन टू तो है क्योंकि कोई भी इसमें एलिमेंट ऐसा नहीं बचा जो किसी के इमेज, ए किसका इमेज है वन का, बी किसका इमेज टू का, सी इमेज है थ्री का, डी इमेज है फोर का, सारे एलिमेंट किसी न किसी के इमेज है तो ऑन टू तो है, लेकिन मेनी टू वन नहीं है, इसलिए हम इसको नहीं कह सकते many to one onto functions. ठीक है, इसमें चेक कीजिए, पहले चेक कीजिए many to one, many to one, many to one देखिए वन से ए ठीक है, टू बी थ्री भी ठीक है, फोर का सी ठीक है, तो मेनी टू वन तो है। चेक कीजिए ऑन टू। अब ऑन टू क्या कहता है, ऑन टू कहता है कि बी में कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं होना चाहिए जो किसी का इमेज नहीं हो। देखिए ए किसका इमेज है वन का, बी किसका इमेज है टू और थ्री का, सी इमेज है फोर का, डी किसी का इमेज है, डी किसी का इमेज है, मतलब ऑन टू ये नहीं है। तो केवल केवल ए वाला जो ग्राफ पहला वाला जो था फिगर, ए वाला आपका आएगा one to many to one onto functions में। इसी तरह आपको कहीं भी कोई फंक्शन दिया होगा तो तुरंत आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं वो किस कैटेगरी में आ रहा है यहाँ पे। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी बेस पे कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे, एक दो न्यूमेरिकल्स कैसे दिखाएंगे जो आपके सेमेस्टर एग्जाम में आता है, उस तरह क्वेश्चन भी हम सॉल्व करके आपको यहाँ पे दिखाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.